तो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है मेरे भाई। तो अब एक से एक ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर यहाँ पे निकल के आ रहे हैं। तो शुरुआत थी MTK की, सबसे पहले MTK वाले टूल लेके आ रहे थे। अब जो है क्वालकॉम की शुरुआत हो चुकी है जब से ओप्पो A3s का अपडेट आया है। उसके बाद क्वालकॉम के इतने सारे टूल आ गए जिसमें आप क्वालकॉम का EMI number repair कर सकते हैं, क्वालकॉम के मोबाइल को फ्लैश कर सकते हैं, क्वालकॉम के मोबाइल की FRP unlock कर सकते हैं, क्वालकॉम के मोबाइल को अनलॉक कर सकते हैं, पिन पैटर्न Password जो भी है। तो इस प्रकार के क्वालकॉम के काफ़ी सारे टूल अब आ चुके हैं और कुछ आने भी वाले हैं, ठीक है। देखिए, एक टूल के अंदर सब कुछ कवर करना बहुत मुश्किल है। कवर का मतलब यानी कि एक मोबाइल का सारा डाटा कवर करना, EMI number, flash या फिर इस प्रकार की जो कंप्लीट होती है, तो एक टूल में ये सब नहीं डाल सकते। उसके लिए थोड़ा ये सोचिए आप, जो है अनलॉक टूल के आपके सभी मोबाइल को सपोर्ट करता है, UMT करता है, कोई भी नहीं करता। थोड़े थोड़े करके सभी में दिए जाते हैं। वैसे ही थोड़े थोड़े किसी टूल में कुछ फीचर आ गए, किसी में कुछ फीचर आ गए, तो इस प्रकार से काम होता है भाई। तो ये जो है दूसरी बात है। पहले हम टूल की बात कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना मोबाइल यहाँ पे कनेक्ट करवाना है। उसके बाद रिफ्रेश पे जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आपका मोबाइल यहाँ पे आ जाएगा। पिछली बार मैंने इसमें जो है वाई वन और वाई टू अनलॉक करके दिखाया था, जैसे कि आपने पिछली वीडियो देखी होगी, वो वर्जन वन था, अब वर्जन टू आ गया। इसमें वर्जन टू में क्या क्या चेंज हुए वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको रिफ्रेश कर लेना, आपका मोबाइल यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद शोमी अकाउंट यहाँ पे आप अनलॉक कर सकते हैं, क्लियर यूजर लॉक कर सकते हैं, इरेज FRP कर सकते हैं। और देखिए EDL mode में आपका मोबाइल आपका यहाँ पे कनेक्ट करवाना है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे इरेज FRP कर सकते हैं, यहाँ पे स्क्रीन लॉक के जो Password होते हैं वो रीसेट कर सकते हैं। यहाँ पे शायद लिखा हुआ है लॉक FRP by mode, ठीक है। तो FRP unlock कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं। यहाँ पे ओप्पो A71 जो कि अठारह जीरो एक है वो अलग से दे दिया। इसमें कोई प्रॉब्लम है या फिर बग है या फिर किसी और मोबाइल पे वर्क नहीं कर रहा है, इसलिए ये मॉडल अलग से दे दिया गया है। Xiaomi के मोबाइल को फ्लैश कर सकते हैं, यहाँ पे फ्लैश फाइल देके आप फ्लैश कर सकते हैं। पर जो पार्टीशन डिवाइस होती है यहाँ पे बूट करेंगे, उसके बाद सारी फाइलें आपकी यहाँ पे आ जाएगी। यू जो आपकी यूजर डेटा हुआ, सिस्टम हुआ, बूट हुआ, लोगो हुआ, सभी फाइल आपकी यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद ये O E M E L unlock कर सकते हैं, बूट लोडर अनलॉक कर सकते हैं यहाँ पे आप। उसके बाद देखिए अब जो है मैन यहाँ पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो आप लोडर के हिसाब से ले सकते हैं। ये ऑटो पे रख, रखेंगे तो आपको कोई मॉडल सेलेक्ट नहीं करना, कुछ नहीं करना, आपका क्वालकॉम का कोई भी सेट हो यहाँ पे कनेक्ट करवा दो, ठीक है। बाई चांस आपको लोडर के हिसाब से कनेक्ट नहीं करवाना। कई बार देखिए आज मैं UMT से नोट फाइव प्रो फ्लैश करने की कोशिश कर रहा था तो उसमें क्रेडिट मांग रहा था। उसके बाद मैंने किया मॉडल नंबर वहाँ पे सेलेक्ट किया और उसके बाद वो हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर आपका लोडर से नहीं हो रहा तो आपको क्या करना है, कस्टम लोडर देना चाहे तो दे सकते हैं, आपके पास है तो कोई फाइल पड़ी है, फ्लैश फाइल पड़ी है, उसमें लोडर होता है, नहीं है तो आप बाय मॉडल पे आ जाए। उसके बाद देखिए हवाई के मोबाइल यहाँ पे दिए गए। सबसे पहले हवाई के कितने सारे मोबाइल यहाँ पे दे दिए गए हैं आपके, लगभग सभी यहाँ पे क्वालकॉम वाले सेट जो है दे दिए गए, ओल्ड वाले भी यहाँ पे अलग से दे दिए गए हैं। उसके बाद देखिए एट सी भी इसमें दे दिया गया, काफ़ी भाई यहाँ पे कमेंट कर रहे थे, यहाँ पे एट सी शायद इसमें दे दिया यहाँ पे।
देख लेते हैं भाई एट सी रात हो गई यार, साढ़े ग्यारह बज गए हैं, तो इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियो बना रही है, लीजिए एट सी इसमें दिया हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद लिनोवो, लिनोवो में यहाँ पे एक ही मॉडल दिया गया है, लिनोवो में कुछ भी नहीं आया है। उसके बाद अदर ब्रांड की बात करें, कुछ नहीं अदर ब्रांड में। उसके बाद यहाँ पे नोकिया की बात करें, नोकिया में दो ही मॉडल दिए गए हैं, नोकिया में भी कोई खास नहीं है। उसके बाद वन प्लस में यहाँ पे देख लेते हैं, वन प्लस में अच्छे खासे सपोर्ट यहाँ पे दिए गए, क्योंकि वन प्लस में क्वालकम सीपीयू वाले काफ़ी सारे मोबाइल आ रहे हैं। उसके बाद देखिए ओप्पो की बात करें, ओप्पो में लगभग सारे आपके क्वालकम वाले दे दिए गए हैं और ओप्पो ए थ्री एस भी इसमें यहाँ पे दे दिया गया, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ओप्पो ए थ्री एस इसमें दे दिया गया। सबसे बड़ी देन जो है ओप्पो ए थ्री एस की है। जब से ओप्पो ए थ्री एस आया उसके बाद उसका लोडर जो है, उसकी फाइलें जो है कई मोबाइलों में डली हुई है। जैसे कि आपको पता है एक फ्लैश फाइल चलती रहती है आपस में, तो वैसे ही ओप्पो ए थ्री एस का जब से अपडेट आया काफ़ी सारे मोबाइलों के यहाँ पे अपडेट आ चुके हैं। उसके बाद ओप्पो ओल्ड वाले भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ओल्ड वाले इस तरफ दे दिए गए हैं, दो वो तरह से दे दिए गए। उसके बाद रियलमी के देखिए, रियलमी के सी पंद्रह है यहाँ पे, सेवन आई, रियलमी टू, ये जो आपके क्वालकम वाले वो सब यहाँ पे रियलमी में दे दिए गए हैं। उसके बाद सैमसंग की बात करें, सैमसंग के देखिए एस ट्वेंटी जो है twenty two ultra five G, ये S twenty three five G, ये सब इसमें ऐड कर दिए गए, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो सैमसंग के बाद सैमसंग ओल्ड वाले भी इसमें दे दिए गए, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे सैमसंग ओल्ड भी इसमें है। उसके बाद वीवो है, वीवो का भी इसमें यहाँ पे दे दिया गया है। वीवो कितने सारे मोबाइल यहाँ पे ऐड कर दिए गए, भाई इक्यानवे तिरानवे पचानवे आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद वी स्मार्ट के मोबाइल को दे दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे शोमी वाले यानी कि एम आई वाले, सबसे बड़ी बात तो एम आई की है, तो एम आई वाले सब मोबाइल यहाँ पे ऐड कर दिए गए हैं। तो कुल मिला के जबरदस्त सॉफ्टवेयर है भाई, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो जो आपके पास मोबाइल है क्वालकम सीपीयू वाले पड़े हुए हैं, ओप्पो ए थ्री एस पड़ा हुआ है, जो इस प्रकार के सेट है तो वो आप कर सकते हैं बड़ी आसानी से। और एक और बात बता दूं, आज मेरे पास ओप्पो ए फाइव ट्वेंटी ट्वेंटी आया था, तो उसकी एफ आर पी जो है मैंने डायरेक्ट बाईपास की है, हार्ड रीसेट करके उसको मैंने बाईपास कर दिया। वो सपोर्ट नहीं कर रहा आज तक किसी मोबाइल में, किसी भी टूल में सपोर्ट नहीं कर रहा, जैसे ओप्पो ए थ्री एस नहीं कर रहा, वो I S P pin out से कर सकते हैं, आप टाका लगा के कर सकते हैं, लेकिन वो अभी तक किसी सॉफ्टवेयर में नहीं आया। जल्दी ऐसे मोबाइलों का अपडेट भी आपको मिलने वाला है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सपोर्ट करो जितना हो सकता है। एक से एक वीडियो आपके लिए लेके आते रहते हैं भाई, ऐसे टूलों की जानकारी के लिए आप सपोर्ट कर सकते हैं। और जल्द ही यहाँ पे छोटा सा सेटअप मैं तैयार कर रहा हूँ, जिसमें आपको सभी मोबाइल यहाँ पे लाइव अनलॉक, ई एम एम सी चेंज और इस प्रकार की जो कंप्लीट प्रोसेस होता है, जो आपका मोबाइल हुआ, लैपटॉप हुआ, इस प्रकार की जो प्रॉब्लमें निकल के आती है, सभी की आपको यहाँ पे समाधान मिलने वाला। थोड़ा सा इंतजार और कीजिए मेरे भाई, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरे भाई, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी वीडियो देखने चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो भाई। जब आप सपोर्ट करोगे तभी वीडियो बनाएंगे ना, तो सपोर्ट किया करो, वीडियो लाइक किया करो। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरे भाई।